दस देखो, जैसे अभी पिछले नाइन नंबर क्वेश्चन बताया था ना, उसी तरह का है। क्या f x x f x बराबर x square minus sine x plus five से परिभाषित फलन एक्स बराबर पाई पर संतत है। एक्स बराबर पाई पर या संतत है कि नहीं इसके। तो जैसे पिछले क्वेश्चन को मैंने बताया है ना, उस तरह भी बना सकता हूँ और इसको मैं दूसरे तरीके से भी बना सकता हूँ। चलिए मैं दूसरे तरीके से बना के देखता हूँ। एट एक्स पिछले वाले तरीके से तो आप बना ही सकते हैं, एक्स इक्वल टू पाई पर चेक करना है। एल एच आर एच वाले कंडीशन लेके हम इसको बनाना चाहेंगे। एल एच लिमिट यानी limit x tends to pi minus f x, limit x tends to pi f x का वैल्यू क्या होगा, तो एफ एक्स का वैल्यू यही लोगे आप, एक्स स्क्वायर माइनस का साइन एक्स और प्लस का फाइव। तो अगर हम यहाँ पे हम एल एच की बात करें तो यहाँ पे चाहें तो एच टेंस टू जीरो कर सकते हैं ना, यानी यहाँ पे क्या लेना होगा, pi minus h, pi minus h का स्क्वायर और माइनस का sine pi minus h plus में फाइव, यही ना होगा जी। चलिए limit h tends to zero, यहाँ पे हो जाएगा आपका पाई स्क्वायर माइनस का टू पाई एच प्लस का एच स्क्वायर। यहाँ पे देखो sine one eighty minus theta जो होता है वन एटी माइनस एच हो जाएगा, साइन पाई माइनस एच यानी कि साइन एच ही होगा और प्लस में फाइव। चलिए अब देखो एच की जगह जीरो पुट कर दो तो पाई स्क्वायर माइनस का two pi into zero plus zero का स्क्वायर माइनस का साइन जीरो और प्लस में फाइव। तो ये तो जीरो हो गया, ये भी जीरो, ये भी जीरो, बच गया आपका पाई स्क्वायर और प्लस में फाइव। अब उसी तरह से आर एच लिमिट निकालते हैं। R H limit, limit h x tends to x tends to pi plus f x, ठीक है, क्या हो जाएगा भैया, तो यहाँ हो जाएगा limit x tends to pi और यहाँ पे रख देंगे एफ एक्स का वैल्यू जो दिया है एक्स स्क्वायर माइनस का साइन एक्स प्लस का फाइव। तो यहाँ पे पाई प्लस एच लेना होगा ना, क्योंकि आर एच लिमिट ले रहे हैं यहाँ पे। Limit h tends to zero यहाँ चेंज होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स की जगह pi plus pi plus h का स्क्वायर माइनस का साइन पाई प्लस एच और प्लस में फाइव। क्लियर है। Limit h tends to zero, यहाँ पे इसका फॉर्मूला हो जाएगा पाई स्क्वायर प्लस का टू पाई एच प्लस का एच स्क्वायर और यहाँ पे sine one eighty plus theta जो होता है साइन थीटा होता है माइनस का, तो यहाँ प्लस हो जाएगा साइन एच और प्लस में फाइव। चलिए यहाँ पे जीरो पुट करोगे ना एच की जगह तो क्या हो जाएगा जी, तो यहाँ पे आ जाएगा आपका पाई स्क्वायर प्लस का two pi into zero plus zero का स्क्वायर प्लस साइन जीरो, ये भी जीरो हो जाएगा प्लस फाइव, ये जीरो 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 बच जाएगा आपका pi square plus five. L H भी यही आया था ना, चलिए एल एच भी यही आया था। अब देखो, अगर हम लोग बात करें एफ़ पाई की तो एफ़ पाई तो पाई रख दोगे ना ऊपर तो इस फ़ंक्शन आपका एफ़ एक्स यही ना था, पाई रखोगे तो हो जाएगा पाई स्क्वायर माइनस का साइन पाई और प्लस में फाइव। तो साइन पाई का वैल्यू ज़ीरो ही होता है, बच जाएगा आपका पाई स्क्वायर प्लस फाइव, यही ना आएगा आपका। तो यहाँ से हमने क्या दिखा दिया कि एल एच लिमिट, यानी यहाँ पे लिख सकते हैं therefore limit x tends to pi minus f x बराबर है limit x tends to pi plus f x और बराबर है एफ़ पाई के। यहाँ कह सकते हैं अतः अतः एफ़ एक्स एक्स बराबर पाई पर संतत है, एक्स बराबर पाई पर संतत है, हमने यहाँ दर्शा दिया। समझ गए? चलते अगले क्वेश्चन पे। चलो अगला क्वेश्चन।